रामनौमी तेवहार के द्रिश्टिकत आज अस्थाई सुरक्षा समीति की बैठक वी जिसमें राज योके अंदर सरकार के विभिन संस्थान विभिन निकाईयां उपस्ति थी और हमारे ट्रस्ट के भी लोग थे प्रतिनिधी गन तो समस्त लोगों ने आज विचार करके जो जो हमारे सामने चुनावतियां थी उसके क्या समाधान हो सकते हैं इसके ऊपर चर्चा की गई और जो पूर में कारवाई की गई है उसकी समिक्षा की गई उद्देश यह रहा है कि जो तेवहार हो शांती पूर्वक्ष संपन्न हो और आने वाले तिर्थियातियों को किसी प्रकार की कोई असुविधार नहीं हो इसके लिए पूरा हमारा शाशन कर संकल्प है और हम अस्थानिय प्रशाशन में इसके लिए सारी तैयारी कर रहा है तो उसके लिए फर्स्ट फेज का चुनाव नजदीक रहेगा तो उसके लिए आने वाली चैत्रामनों में के लिए सभी सधालों से हम आपके माद्यम से निवेदन भी करना चाहेंगे सुविधापुर्वक कम समय में दर्शन प्राप्त करना है तो अपने जो मुबाइल हैं जूते हैं चप्पल हैं इसको अपने निवास अस्थान पर रख करके आने से दर्शन करके वापस आने का अच्छा आउसर प्राप्त हो सके क्योंकि हमने एक फास्ट्रेट भी बनाया है इंतजामात किये गए ताकि स्वधालों किसी प्रकार की कोई असुविधा नहों और विभीन प्रकार के होल्ड एरियास भी तैयार किये गए हैं उस समय आग्रह कि जाएगा कि मंदिर का जो समय सीमा है वो भी बढ़ जाए ताकि अधिक से अधिक संख्या में स्वधालों को हमारे रामलाला जी के दर्शन हो सके